ये हमारे ग्रीन एप्पल बेर के प्लांट हैं। इसमें पिछले साल हमने हार्वेस्टिंग लिया था। हार्वेस्टिंग लेने के बाद फरवरी महीने में हमने इसकी कटिंग कर दिया था। कटिंग करने के बाद इसमें बहुत अधिक ब्रांचें आई थी और इसमें से हमने काफ़ी ब्रांचों को हटा दिया था और हर एक पौधे में चार से छः ब्रांच को रखा गया था। और ये जून का महीना चल रहा है, यहाँ पर बरसात की शुरुआत हो चुकी है और इसमें काफ़ी अधिक सेकेंडरी ब्रांचें निकल आई हैं। तो आज हम यहाँ से कुछ सेकेंडरी ब्रांचों की कटिंग करेंगे। किसान भाइयों नमस्कार, मैं farmer Rahul Patel panchwati organic farm में आप सबका हार्दिक स्वागत करता हूं। हमारे एप्पल बेर प्लांट का काफ़ी अच्छे तरीके से ग्रोथ हो चुका है, लेकिन इसमें जो है काफ़ी कुछ सेकेंडरी ब्रांचें भी निकल आई हैं। तो यहाँ पर हम करीब दो से ढाई फीट की ऊंचाई पर जितने भी एक्स्ट्रा ब्रांचें हैं इसको कटिंग करके हटा देंगे, ताकि इसमें जब तुड़ाई का समय आए तो हमें नीचे से आने जाने में और तुड़ाई करने में कोई दिक्कत ना हो। और आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर हमारा ये जो पौधा है, इसमें हमने जो मुख्य रूप से एक, दो, तीन, चार और पाँच, इन पांच ब्रांचों को रखा था और इधर से दो एक्स्ट्रा ब्रांच भी निकल आई हैं। तो इसमें से अभी हमें यहाँ पर कुछ ब्रांच को हटाना है, जैसा कि ये थोड़ा मजबूत है और ये बाकी ब्रांच एक साइड में आ रही है, तो इस ब्रांच को भी अभी हम यहाँ रखेंगे। लेकिन ये वाली जो हमारी ब्रांच इसमें नीचे से निकल आई है, इसको हम यहाँ से काट कर हटा देंगे। तो इस तरीके से हम यहाँ से इसको यहाँ से इस तरीके से हमने इसको काट कर हटा दिया। अब हमें यहाँ पर ऊंचाई पर करीब दो फीट के आसपास हमें यहाँ पर कोई एक्स्ट्रा ब्रांच नहीं रखनी है। तो जैसे इस तरीके से यहाँ पर कुछ ब्रांच निकली हुई है, तो इसको भी हमें यहाँ से काट कर हटा देना है। यहाँ से इसको भी हमें काट कर हटा देना है। यहाँ पर जो ब्रांच निकल रही है इनको भी काट कर हटा देना है। और इसी तरीके से यहाँ पर भी देख सकते हैं, यहाँ से भी कुछ सेकेंडरी ब्रांचें निकल रही हैं, तो हमें इन सेकेंडरी ब्रांचों को भी यहाँ से कटिंग करके हटाते रहना है। और ये भी जो ब्रांच है नीचे की साइड में निकली हुई है, इसे भी हम यहाँ से काट कर हटा देंगे। और इसी तरीके से ये भी एक ब्रांच निकली हुई है, इसे भी हमें यहाँ से काट कर हटा देना है। हमें नीचे की साइड में करीब दो से ढाई फीट की ऊंचाई में कोई भी सेकेंडरी ब्रांच नहीं रखनी है। और इस तरीके से नीचे की साइड में जब सेकेंडरी ब्रांच हम हटा देंगे तो यहाँ पर आगे चलकर हमें तुड़ाई करने में कोई दिक्कत नहीं होगी, नहीं तो नीचे इतना घना हो जाता है कि यहाँ पर हम इसको तुड़ाई करना काफ़ी मुश्किल हो जाता है। तो किसान भाई इस तरीके से इसमें नीचे की साइड में यहाँ पर सफाई हो चुकी है। और क्योंकि अभी ये पौधे में काफ़ी अच्छा ग्रोथ हो गया है, इसका वज़न भी अच्छा हो गया है, तो इसमें अगला जो प्रोसेस होगा, हम इस पौधे के चारों तरफ यहाँ पर मिट्टी का थाला बना देंगे, जिससे ये जो ब्रांचें हैं यहाँ से टूट कर गिरे नहीं। और इसी तरीके से हम बाकी के जो प्लांट हैं इनकी भी कटिंग करेंगे। और आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर हमारा जो अगला प्लांट इधर है, इसमें भी काफ़ी सेकेंडरी ब्रांचें निकल आई हैं। तो यहाँ पर जो नीचे की साइड में सेकेंडरी ब्रांच आई है, इनकी हमें कटिंग करनी होगी इस तरीके से। और यहाँ से कटिंग करके हम इस तरीके से इनको निकालते जाएंगे।
इनको भी हम यहाँ से कटिंग करके निकाल देंगे। और सभी पौधों में जितनी भी एक्स्ट्रा ब्रांच है अभी नीचे की साइड में निकली हुई हैं, इनकी कटिंग करके यहाँ से निकाल देना है। इस तरीके से जितने भी ब्रांच हैं सबको यहाँ से काटते जाएंगे। और आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर जो घास निकली थी इसमें हमने एक बार राउंड अप डाल दिया था, तो जो बड़ी वाली घास थी ये सूख गई है। अभी काफ़ी पौधे यहाँ पर छोटे छोटे अभी और हैं, तो आज हमने यहाँ पर राउंड अप का स्प्रे एक बार फिर से कर दिया था। और अभी यहाँ पर जो छोटी छोटी घासें निकल रही हैं ये भी सूख जाएंगी। इस तरीके से इस पौधे के आसपास भी हमने जो सेकेंडरी ब्रांच एक्स्ट्रा थी इसको निकाल दिया है। और अब यहाँ पर हम आसानी से चारों तरफ मिट्टी चढ़ा सकते हैं। किसान भाइयों, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं जो यहाँ पर घास थी ये सूखने लगी है। यहाँ पर हमने राउंड अप का स्प्रे किया था और राउंड अप जिसमें कि जो इसका टेक्निकल ग्लाइफोसेट होता है, इसकी वजह से यहाँ पर जो इसकी घास थी ये सूखने लगी है। लेकिन इसमें पौधे में बहुत ख़ास असर नहीं पड़ता, थोड़ा बचा कर इसमें डालना होता है। इसकी पौधे की पत्तियों पर ज़्यादा इसका स्प्रे नहीं होना चाहिए और थोड़ा बहुत कहीं स्प्रे हो जाता है तो इससे कोई ख़ास नुकसान नहीं होता है, क्योंकि ये बड़े पौधे हैं और इसमें ग्लाइफोसेट का ज़्यादा नुकसान नहीं होगा। किसान भाइयों, जैसा कि अभी हम यहाँ पर एक बार नीचे से कटिंग कर रहे हैं और नीचे से कटिंग करने का मतलब ये है कि नीचे ज़्यादा यहाँ पर झाल ना हो और चारों तरफ यहाँ पर मिट्टी चढ़ानी है। और यहाँ पर जितनी भी सेकेंडरी और टर्सरी ब्रांच जो नीचे की साइड में दो से ढाई फीट के आसपास आएंगी उसे हमें समय समय पर काट कर निकालते हुए जाना है। और अगले महीने में जुलाई महीने के लास्ट तक हम इसकी एक और प्रूनिंग करेंगे, जिसमें हम इसकी पाँच फीट की हाइट से इसकी जो मेन हमने स्टेम रखा हुआ है, जैसे कि ये है और ये जितने हमने पाँच छः स्टेम रखा हुआ है, इसमें जो पाँच फीट की हाइट से इसकी जो टिप होंगी इन सभी टिप को काट देंगे। और इसके बाद इसमें से सभी से सेकेंडरी और टर्सरी जितनी भी अधिक ब्रांचें निकलेंगी उनकी हाइट बहुत अधिक नहीं जाएगी, तो तुड़ाई में भी आसानी रहेगी और जितनी भी अधिक नई ब्रांचें निकलेंगी उसमें फल भी अधिक संख्या में आएंगे। तो किसान भाइयों, हमारी आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें और एक नई वीडियो के साथ जल्दी आप लोगों से मुलाकात होगी। तब तक के लिए नमस्कार।